बारात लुक, भाई को भात और ससुराल माई के दोनों की जिम्मेदारियों में फंस जाती हूँ और दूल्हे का नहवावन। सो फ्रेंड्स, जो बारात लुक है फाइनली रिवील हो चुका है Kamini जी का, है ना? आप लोगों ने देख ही लिया होगा। लाइट कलर का लहंगा बहुत सुंदर लग रही है। हालाँकि जो लोग कहते हैं कि इनके कमेंट करते हैं आके कि तुम इतनी सुंदर नहीं हो, ये हो वो हो, तो मुझे लगता है कि अब इन सब चीज़ों का जवाब सबको मिल ही रहा होगा। हर इंसान अपने आ, उसमें सुंदर होता है और वैसे डेली लाइफ में सिंपल रहते हैं, लेकिन शादियों के टाइम पे या फिर जब कोई ओकेजन होता है घर पे तब इनकी सुंदरता निकल के आती है। सो, बात करेंगे शादी का, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का, जिम्मेदारियों का और इनका जो शादी वाला लुक है अब आने वाले टाइम पे जो बारात है उसका दिखाया जाएगा कि बारात कैसी चढ़ी, धूमधाम से चढ़ी। हालाँकि शादी हो चुकी है, ये पुरानी वीडियोस आ रहे हैं। अगर बात करें तो इनके कल के टाइम पे तीन तीन वीडियोस आए हैं, ठीक है। उधर देवरानी जी का एक दिन का नहीं आया था वीडियो, लेकिन उसके बाद आया है और वो कह रही हैं कि जो लोग मेरे सब्सक्राइबर्स, ये जो बड़े हैं सब्सक्राइबर, सबको लग रहा है कि पेड सब्सक्राइबर्स हैं, है ना, तो ऐसा नहीं है, उसका जवाब देते हुए आई है। बाकी अपने पॉजिटिव कमेंट्स का कि लोगों को लग रहा है मैंने फिल्टर लगाया हुआ है। तो चलिए, पहले तो मैं बोलना चाहती हूँ सभी का thank you so much, जो लोग भी आ रहे हैं चैनल पे और चैनल को इतना सपोर्ट कर रहे हैं, मेरी तरफ से सबको thank you so much. Please बताइएगा आप लोग कहाँ से वीडियो देख रहे हैं। तो कल के दिन Kamini जी की दो वीडियोस आई हैं। एक इससे पहले जो पहले बारात लुक वाला तो अभी जो बाद में आया है, जिसमें सारे रिचुअल्स होते हुए दिखा रहे हैं कि जो जब बारात जाती है उससे पहले क्या क्या होता है, बहन के क्या क्या काम होते हैं, तैयारी, अपने बच्चे का जो लुक दिखाया इन्होंने, सारी बहनों का लुक, सब तैयार हो रही हैं, ठीक है। इनकी कोलैबोरेशन में जो साड़ी आई थी, हालाँकि उसको पहन के इनको रील्स भी बनानी थी, फोटोज क्लिक करानी थी, लेकिन घर में शादी वाले दिन बड़, बड़ी हबड़ दबड़ होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है, आदमी नहीं कर पाता है। तो वही जिम्मेदारियों का इन्होंने लिखा है जो कि जिम्मेदारियाँ इतनी हो जाती हैं कि अपने पे इतना मैं ध्यान दे ही नहीं पाई। बहन है, इनको हर चीज़ देखनी भी है, उनका इन्होंने बताया भी, उसकी भी बात करूंगी। और उससे पहले जो एक वीडियो आया था जिसमें हल्दी दिखाई थी, तो जब लड़के का हल्दी चढ़ना स्टार्ट हुआ था, मैंने आपको बताया था सबसे पहले पंडित जी ने शुरू किया था, उसके बाद जो लड़के होते हैं वो आम के पत्ते से करते हैं, रिचुअल्स होते हैं, और जो लड़कियां होती हैं वो हाथ से हल्दी रखती है। तो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे करके ऐसे करके डालते हैं, वो आपने देखा ही था। लेकिन इनके एक भैया है, उनको तंग किया जा रहा था। जब लड़के हल्दी लगाते हैं तो औरतें पीछे से आके थोड़ा मस्ती मजाक करती हैं, हल्दी वगैरह डालती हैं ऊपर। तो इस तरह से उनको तंग किया जा रहा था, उन्होंने पानी पानी उठा के फेंक दिया था, मतलब उन औरतों पे। तो यही कुछ मस्ती मजाक चल रही थी हल्दी के टाइम पे, ठीक है। अगर हम बात करें आज की वीडियो की तो आज की वीडियो की जिस तरह शुरुआत हुई है आ, बहुत अच्छा लगा कि सबसे पहले ये पहुँच के ग्रीन साड़ी में निकली हैं और इन्होंने अपनी मौसी अपनी मम्मी सबके आलता लगाया है पाँव में कि और अपने भी लगा लो इनकी मम्मी ने बोला कि बाद में रह ही जाएगा। तो आलता लगाते हुए तैयार होते हुए <clears throat> जो इनका कल का आपने देखा था जो आ, माटी कोरी जो वो चावल था है ना जो उसको छान के उसका भात बनाया जाता है यानी कि जो चावल उसको पका के दूल्हा और दूल्हे के भाई खाते हैं और बहना ही खिलाती है यही तो इनका ही रिस्पॉन्सिबिलिटी यही रिचुअल था। तो इनको ये खिलाना था बारात जाने से पहले। खैर यहाँ पे ये भी होता है और अपनी फिर ये अपनी तैयार होने जाती हैं वहाँ पे। आपने देखा ही था जो वो रील आ चुकी है रील में बहुत सुंदर भी लग रही हैं सारी बहनें तैयार होती हैं। साथ में जो धनुआ है वो भी बिल्कुल राजकुमार लग रहा है लोग बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं इनकी तारीफ़ कर रहे हैं बहुत सुंदर लग रही हैं। और आपने इनका फाइनल लुक जो रिवील हुआ वो देख ही लिया है। लाइट कलर का प्याजी कलर का लहंगा हालाँकि लोगों का ये भी कहना है कि सुमित की शादी में ये लहंगा पहना था तो इन्होंने जवाब देते हुए बोला नहीं ये वो लहंगा नहीं है ये दूसरा है। वो थोड़ा लाइट पिंक में था ये प्याजी कलर में है। इसके बाद ये इनकी मम्मी तैयार नहीं हुई थी इनका छोटा भाई बुलाने आ गया जिसकी वजह से फिर इनको जाना पड़ा और इन्होंने बिंदी तक बिंदी भी नहीं लगा पाई थी। फिर भी ये आई वहाँ पे इन्होंने अपनी मदर की हेल्प करी अपनी मौसी के बाल वाल बनाए और वहाँ पे जो चावल खिलाने होते हैं दूल्हे को वो सब खिलाए अपने हाथ से खिलाए और सारे भाइयों को परोसा। कह रही सब लोग तैयार हो रही थी मेरे को सबसे पहले तैयार होके आना था क्योंकि मेरे रिचुअल्स हैं। देखिए अगर आप देख रहे हैं शादी में इनकी शादी में सिर्फ़ ये नहीं कि इनको अपनी तैयार होने से मतलब है मेरा मेकअप हो जाए मेरे लहंगे जो घर के एक रिचुअल्स होते हैं एज अ बड़ी सिस्टर इनको हर रिचुअल में पहले तैयार होके पहुँचना भी ज़रूरी है तो वो बखूबी निभा रही हैं और जो बिहार में रिचुअल्स होते हैं हमें भी देखने को मिल रहे हैं और आप लोग भी इंजॉय कर रहे हैं। खैर इसके बाद लड़के को नहलाया जाता है तो वो बहन ही नहला रही है और मेरे ख्याल से मौसी भी अंदर ही थी इनके साथ। फिर लड़का जब बाहर आता है तो फिर वहीं से बारात स्टार्ट हो जाती है, उसको मीठा खिलाया जा रहा है। अच्छा इसी बीच मैं कुछ कमेंट्स की बात करना चाहती हूँ। देखिए यहाँ पे हेट कमेंट्स कम है लेकिन लोग करे जा रहे हैं करे जा रहे हैं जिसका जवाब क्योंकि कल के वीडियो में कमेंट आया था ठीक है आपका अभी आप बिजी हो ठीक है आपकी शादी घर की है लेकिन जो आपके ऊपर इतने भयंकर एलिगेशंस लगे हैं चाहे वो गाली वाली अजीत ने गाली दी सुमित की बेटी को या फिर आप बेडरूम वाली बात है कि फ़र्स्ट नाइट का तो वो सब आप क्लियर ज़रूर करना। इन्होंने कहा था कि हाँ मैं थोड़ा फ्री हो जाऊँ मैं डेफिनेटली क्लीन क्लियर करने आऊँगी। तो कंट्रोवर्सी का रूप एक अलग होने वाला है अगर ये आ गई क्लियर करने। लेकिन कमेंट सेक्शन में कुछ ना कुछ कमेंट्स को पढ़ के रिप्लाई कर रही हैं। हालाँकि हाँ जी मैं एक कमेंट ऐसा पढ़ना चाह रही हूँ जहाँ पे एक ट्रोलर ने तो हद ही कर दी जहाँ पे ट्रोलर को समझाने के लिए या फिर हेटर को समझाने के लिए Kamini जी को कुछ अपनी लैंग्वेज भी खराब करनी पड़ी उन्होंने बाद में बोला भी है।
अच्छा एक मैसेज आया था तो मैं पढ़ना चाहती हूँ। ये सारी जो मुझे इतना मैसेज की है, क्या बात है, सही बात है, चुभ जाती है। अब मैं एक एक के मैसेज का रिप्लाई तो नहीं कर सकती क्योंकि तुम्हें से कोई एक बंदी भी घर जोड़ने वाली नहीं होगी सिवाय तोड़ने के लिए। ये तो हंड्रेड परसेंट सच बात है, क्योंकि अगर तुम सब ठीक होती तो देवरानी ने भी पसंद हो तुम सबको, उससे ज़्यादा बड़ी बात Kamini जैसी इंसान ठीक कैसे लग सकती है। तो ये डेफिनेटली कोई हेटर ही है। और जिसने बोला कि मेरे मायके वाले मुझे भी, मुझे नहीं पूछते, उस बेवकूफ़ को बता दूं, बहुत पूछते हैं, पर हाँ अगर जैसे कांड की होती तो पति और ससुराल तो छोड़ो, मायके वाले भी उस दिन पक्का नहीं पूछते। हम लोगों को ससुराल का मजाक बनाना <clears throat> नहीं सिखाया गया है। तो इसको रिप्लाई करने के चक्कर में Kamini जी ने थोड़े एक कमेंट किया है, लेकिन हालांकि मैं उस कमेंट को अच्छा तो नहीं कहूँगी, लेकिन बाद में उन्होंने नीचे इस चीज़ को प्रूव किया कि मैंने ये कमेंट क्यों लिखा है। कितनी कैरेक्टरलेस हो, शर्म भी नहीं है तुम्हारे अंदर, इतनी हिम्मत कहाँ से आई जो ये सब बोलने आ गई। तुम्हारा चरित्र ही खराब है, इसलिए तुम्हारा पति तुम्हारा साथ नहीं देता। कितनी गंदी औरत हो, बेवकूफ़ कहीं की। अब रिप्लाई करोगी तब मैं बात करूंगी। तो इसके बदले में पीछे नीचे उन्होंने लिखा है, जो सोचे थे उससे ज़्यादा घटिया निकली, दूसरे को गाली पड़ती है तब तुझे बड़ा सही लगता है। सीता माता का रूप है तू, जो तुझे कोई कह नहीं सकता। अब तो मेरे मन में ऐसा करके कुछ कमेंट है। उसके बाद इन्होंने नीचे क्लियर किया है इस चीज़ को। अच्छा वो कमेंट, इसके बाद इन्होंने कुछ नीचे कमेंट भी किया है और नीचे लिखा भी है ये कैरेक्टरलेस वाली बात पे नीचे कि तुमने अगर तुम्हारे घर का ही कोई इंसान इस तरह से बोल रहा है तब तुम्हें पता चलेगा, ठीक है। जो अभी मैंने बोला है तुम्हें मेरी बात इतनी बुरी लग गई, लेकिन सामने से अगर कोई घर का ही इंसान तुम्हें ऐसे बोल रहा है तब तुम्हें रियलाइज़ होगा। इसलिए मैंने आपको ऐसा कमेंट किया था कि मैं आपको जानती भी नहीं हूँ, फिर भी कैरेक्टर की बात कही तो आपको कितना बुरा लगा। सोचो मेरे Characterपर किसी अपने ने इल्ज़ाम लगाया है, मैं खून के घूंट पीकर जिंदा हूँ, फिर भी आप कह रहे हो मैंने घर वालों के साथ गलत किया। अपने आप को मेरी जगह पर रख के देखो, अगर फेक आईडी नहीं है ये तो आप ज़रूर समझोगे कि मेरे साथ क्या करने की कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पे Character की बात की जा रही है कि आ, मेरे Characterपर किसी अपने ने ही इल्ज़ाम लगाया है कि मैं फिर भी खून के घूंट पीकर जिंदा हूँ, और अभी भी लोग आके Kamini को ही गलत बोल रहे हैं। तो इस कमेंट से काफ़ी कुछ है और लोग भी नीचे लिख रहे हैं कि उन्होंने क्या बोला, ध्यान से देखो, उनके साथ ऐसा हुआ है, अच्छी बात है आप उसके फ़ैन हो, अच्छी बात है, लेकिन इन्होंने भी तो सहा है यार। तो ये कहीं ना कहीं देखिए, मैंने बोला है देवरानी के कुछ फैंस हैं जो यहाँ पे Kamini जी के हेटर्स हैं, ठीक है, वो उनको आके बोल रहे हैं। Kamini जी को ये तक ये जो कमेंट किया है ना, इससे काफ़ी कुछ इनके मन में है, काफ़ी कुछ इनके साथ हुआ है। Characterपर किसी अपने ने इल्ज़ाम लगाया। खैर ये किसकी बात करना चाह रही है, कि इनके ससुराल में किसी ने इनके Character पे बात की थी?
मैं फिर भी ज़िंदा हूँ खून के घूट पी कर ज़िंदा हूँ। फिर भी आप कह रहे हो मैंने घर वालों के साथ गलत किया। अपने आप को मेरी जगह रख के देखो। <coughs> तो ये है कहना Kamini जी का। बाकी कमेंट सेक्शन में ये रिप्लाई किया गया है। और जो भी शादी की वीडियोस आ रही है, हालाँकि लोग, इन्होंने बोला है कि आप इंजॉय करिए। कल भी लड़के के लिए लोग कमेंट कर रहे थे कि वो खुश नहीं है, लेकिन आज की वीडियो में वो खुश भी दिखा, डांस करते हुए भी दिखा है, स्माइल करते हुए भी दिखा है, जो इनके चाचा जी का लड़का है। लेकिन कुछ लोग शादी इंजॉय कम यहाँ पे इस तरह की उसको हेट देने आ रहे हैं, जिसका ऑफ कोर्स जब उसने कुछ गलत नहीं किया है तो उसका जवाब भी देते हुए दिख रही है। तो अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो बारात वाला आएगा, जिसमें बारात एंजॉय करते हुए देखेंगे सब लोग। शादी हो चुकी है, ये पुरानी वीडियोस आ रही है। आप लोगों को इनका बारात रिवील लुक जो रिवील हुआ है वो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और जो इतने सारे हेटर्स आ जाते हैं, हैं कुछ भी अंट शंट बोल लें, खैर ये जो लैंग्वेज इनको यूज़ करनी पड़ी शायद इनको सामने आईना दिखाने के लिए, देखो तुम्हें मैंने कैरेक्टर की बात करी तो कितना बुरा लगा, मेरे तो अपने ही मुझे बोल रहे थे। तो सही में अब मुझे लग रहा है कि Kamini जी के मन में बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर वो ब्लास्ट हुई तो ये कंट्रोवर्सी एक अलग रूप ले लेगी, अलग ही लेवल पे चली जाएगी। और इन्होंने बोला है मैं शादी के बाद, क्योंकि अभी आप देखिए आगे नवरात्रे भी आने वाले हैं, इन्होंने बोला था मैं वो सब चीज़ें क्लियर करने ज़रूर आऊँगी, वो वीडियोस के माध्यम से क्लियर करेंगी। तो मैंने कल भी बोला था अगर इन्होंने ये सब चीज़ें क्लियर करी तो वहाँ से भी कुछ छींटाकशी होगी, फिर से ये कंट्रोवर्सी बहुत गंदे रूप में आ जाएगी। आपको क्या लगता है कि Kamini जी को इन सब चीज़ों के जवाब देने चाहिए, या फिर क्योंकि ये हेटर्स है ना, ये आके इनका कुछ ना कुछ कहते हैं ना खून चूसने वाली चीज़, अगर एक औरत चुप है तो उसको कमेंट्स के माध्यम से परेशान कर करके, उसको पोक कर करके परेशान करेंगे ताकि वो बोले, कंट्रोवर्सी और गंदा रूप ले। तो मैं तो यहाँ पे यही कहूँगी कि आप अभी तक शांत रही हैं, आप अभी भी शांत रहिए, ठीक है, जो हो गया हो गया, लेकिन आप पॉजिटिव वीडियोस दिखाइए, अपने आप को शांत रखिए, मेडिटेशन रखिए, करिए। नवरात्रे आ रहे हैं, बहुत पॉजिटिव डेज हैं, माता रानी के दिन हैं, ठीक है। और <clears throat> कमेंट्स में तो आप रिप्लाई कर ही देती हैं, लेकिन ये स्पेशल वीडियो बना के मुझे नहीं लगता कि आपको रिप्लाई करना चाहिए। बाकी आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में प्लीज़ मुझे नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। Bye bye and take care. Next आएगा बारात वाला वीडियो, एंजॉय ज़रूर करेंगे हम लोग। चलिए bye bye and take care, bye bye.